हलो बच्चो लस्ट कंटीडिए इस चाप्टर पेज़ नमा ट्विटिएवन चेप्टर सैकेंड हाना ओके लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था पेज को टर्न करेंगे, कम टू पेज नंबर 22, सेकेंड वाला डैश इस अन आउटपुट डिवाइस, तो क्या कीवोड, CPU, मॉनिटर, तीनों दिये हैं, इनमें से इनपूट आउटपुट डिवाइस पूचिये हैं, तो हैं मॉनिटर, नेक्स पेंट सोफ्टियर यूज़ तो, अब पेंट का यूज़ कहां किया जाता है, म्यूजिक या सर्मस में, आई होप आप सबको पता है, ड्रॉप पिच्चर्ज, ओके, यू केन प्ले गेम विद दा हैलप आउप, मैंने उस दिन बताया था, आपको गेम खेलने के लिए, जोयस्टिक की ज़रुवत पड़ते हैं, जोयस्टिक इसे इंपूट डिवाइस, तो अंसर रहेगा जोयस्टिक, नेक्स्ट डैस इस हार्डवेयर, अब मैंने आपको उस दिन बताया था, हार्डवेयर, सॉफ्ट्वेयर क्या होता है, जो जिनने छू नहीं सकते हैं, जो प्रोग्राम होते हैं, वो सॉफ्ट्वेयर होते हैं, जो छू सकते हैं, वो पार्ट्स होते हैं, वो हार्डवेयर होते हैं, तो इसमें प्रिंटर ऐसा है, जिसे आप टच कर सकते हो तो वह hardware हुआ क्योंकि not paid और paint को आप नहीं चूँ सकते next मैं आप देख रहे है true false है हना first there are 28 alphabet keys in keyword अब जब यह बताई है जो हमको पता है कि alphabet word 26 होते हैं तो 28 कैसे हो सकता है हना तो it is false next there are three kinds of hardware parts of computer false क्योंकि यह three नहीं कितने होते है hardware there are three kinds of hardware parts of computer four okay तो आजाएगा false monitor is collection of many small button is called keys अब यह बताएगे monitor पर keys होती है क्या नहीं न वो तो keyword पर होती है इसलिए answer रहेगा false नेक्स्ट राद है mouse is a pointing device exactly mouse एक जो है वो आपका pointing device है तो answer रहेगा आपका true next question में देखेंगे c वाले में आपको यह copy में only book में करना है c वाला आपको a और b copy में करना है c वाले में करना क्या identify the given picture software and name them आपको यह जो देखो picture दिखरी है first वाली picture आप जैसे पहचान पा रहे है ms office की है second calculator है फिर not paid आ रहा है आपका फिर पैंट आ रहा है book में करना है अब question number d पर आते हैं यह d वाला जो है आपको copy में करना है match the following match following में सबसे पहले आप देखेंगे calculator calculator क्या है application software होता है क्या होता है application software आपको download करना पड़ता है हाना अब जैसे आप आप नया यह download इन्विल्ट भी होता है दैसे तो calculator हमेंसा इन्विल्ट रहता है क्योंकि application software ऐसे लिए माउस जो क्या है मैंने आपको बताया माउस क्या है अउससे प्रिंट निकलता है आउट होता है पेपर आउट करते हैं उससे पेपर को प्रिंट देते हैं तो आउट होता है वह बहार आता है यह निए आउटपुट तो monitor इसे आउटपुट डिवाइस यानि की column B का serial है 3,1,4,2 ओके यह आपको copy में करना है अब हम जलते हैं page number 23 की तरफ 23 पे सबसे उपर आप देख रहे हैं question answer लिखे हो है हना इवाली question में आपको मैं एक वा सारी question के answer पढ़के बताऊंगी आपको यह अपनी CW copy में लिखना है हना यह copy work है listen properly यह copy work है इसको आपको CW copy में chapter chapter का नाम date यह सब डाल के आपको लिखना है उसके बाद last में आपको ए लास्ट में क्या है उसमें अब first question what do you mean by hardware hardware क्या होता है सबसे पहले question क्या पूचा गया है hardware क्या होता है मैंने आपको बता है hardware hardware is a physical part of computer computer का वो part जो छू सकते है नहीं कि physical part and we can touch RC उसे आप देख सकते हैं और touch कर सकते हैं like monitor CPU mouse it is a hardware part of computer next question is what are the output device example sorry explain any two output device को बताईए वो क्या होता है और कोई दो device को explain भी कीजे ऐसा बोला गया है तो सबसे पहले हम यह देखेंगे output device होती क्या है output device display the process from the data to the end user है इसका मतलब यह हुआ output device वो होती है जो input data देने के बाद processing होने डाटा देने के बाद process होती है और process होने के बाद जो चीज़ डिस्पले होती है after processing जो display हो रही है it is called output device है अब जैसे monitor आपने keyword से type किया monitor में गया processing होई और सुरी CPU में गया processing आई तुरंद monitor पे आ गया आपको तैसा लगता है ऐसे आप कर रहे हो तुरंद आ रहे नहीं उसके पहले वो processing के लिए CPU में जाता है बढ़ आपको उसका time पता नहीं चलता वो suddenly हो हो जाता है है तो monitor पे दिखा यानि डिस्प्ले हो रहा है इने प्रिंटर प्रिंटर पर आप किसी भी पेज का प्रिंट देते हो तो प्रिंट बहार आता है ना आउट होता है यानि की output device हो गया अब उन्होंने next इसी question पूछा एक्स्प्लेन नाम को दो डिवाइस को इसके output की डिवाइस को एनी टू को आपको एक्स्प्लेन भी करना है तो आपने यहां पर speaker और monitor कर लेते हैं पहले मैं पढ़ूंगी monitor monitor क्या TV जैसा दिखता है तो monitor लुक लाएक टैलीवीजन the output that show on the monitor is called soft copy monitor पर जो copy निकलती है और computer के अंदर रहती है उसे soft copy बोलते हैं ध्यान से सुनना जो आपने computer के अंदर file रखी है उसे soft copy बोलते हैं जो आप copy paste कर गए या किसी को forward कर देते हैं हना mail कर देते हैं whatsapp कर देते हैं वो soft copy होते हैं क्यों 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 वो system के अंदर है और monitor TV की तरह दिखने वाला output device है speaker और जो computer से print निकाल लिए आपने print out आ गया वो hard copy कहलाती है ठीक है और next speaker speaker is also output device यह भी speaker भी output device है क्यों क्योंकि इससे आवाज बहार आती है out होती है यानि की output device it is used to listen sound from the computer इससे आप क्या कर सकते हैं computer से जो music निकलता है आवाज जो निकलती है उससे आप सुन सकते हैं it used to listen sound from the computer इसकी sound इसकी है से आप computer के sound को सुन सकते हैं okay next question आता है आपको what is software so important ऐसा क्या है जो software को इतना important बताया है वैसे तो computer का हर part important है software hardware मैंने बताया था meet made for each other software के बिना hardware software अदूरा है hardware के बिना software अदूरा है दोनों एक दूसरे के लिए बने जब तक दोनों एक साथ वर्क नहीं करते तो आपका काम किसी भी प्रॉस्ट लास्ट स्टेश पर नहीं पहुच पाएगा अब software why important वो बताएंगे software is an important parts of computer it क्यों it included the computer program and data क्योंकि the provide the instruction वो computer को instruction provide करता है हना for telling computer hardware what to do how to do वो computer को बताता है कि आपको क्या करना है कैसी करना है आपको data in program जो होता है वो provide करता है instruction देता है और आपको बताता है कि hardware आपको बताता है it is a software software होता, क्या है set of program software is a set of program वो programmer का set होता है, clear, next question की ओर चलते हैं, next questionnaire, what is system software, क्या होता है system software, system software is a collection of program system software क्या होता है, software होता है program का collection करना एखटा करना प्रोग्राम को एकट्टा करना या उनका कलेक्शन करना प्रोग्राम का it is called system software and operating system is a part of system software वो भी system software का एक पार्ट है next question के और जाते हैं इसका हम एक ही लिखेंगे दो-दो मैंने दिये हैं what is the different would be input or output device के बीच में ऐसे हम पीच में पहले middle में line draw करेंगे एक साइट input एक साइट output लिखेंगे number one two डालेंगे और number one के सामने one आएगा two के सामने two आएगा first है input, input device, default device first आएगा an input device feed data to the computer system जो computer के system में जो आप data डालते हैं वो input की device की help से डालते हैं it is input output device output device display the process from the data to the end user आखरी में जब डाटा डालने के बाद, processing होने के बाद जो आपको result मिलता है यूजर आखरी का वो कहलाता है आपका output ठीक है input के example देंगे हम mouse, keyboard, joystick, back camera, etc. और output के देंगे monitor, speaker, soundcard, printer यह बहुत सारे हैं एक्सेप्टर अच्छा आज मैंने आपको यह chapter complete करा दिया है आज हमारा chapter 2 complete हो गया है, आपको जो चीज़े मैंने copy में बताई है, वो copy में लिखना है जो चीज़े मैंने आपको book में बताई है, वो book में लिखना है, मैं इसका एक pic कीच के आपको whatsapp कर दूँगे आप neat and clean तरीके से copy में CW में लिखेंगे अब last में मैं जैसे कि मैंने आप लोग को बताया था, कि मैं इसमें last में आपको एक activity दूँगे जैसे कि last year हम school में थे, तब मैं हर chapter के बाद आपको एक activity दिया करती थी, वैसे एक आपको activity दे रहे हूँ चलिए बचो activity ले लिजे, देखे, activity में आपको क्या करना है, दो input device ड्रॉ करनी है और दो output device ड्रॉ करनी है, ठीक है, दो input device बनानी है और दो output device दमाने है बट आप ध्यान से सुनेंगे, जब chapter में writing work पूरा complete हो जाएगा उसके बाद आपको new page पर date डालना है, chapter का नाम डालना है, activities डालना है फिर उस पर एक आधे page पर आप दो input device बनाएंगे, आधे पर आप output device बनाएंगे यनि कि एक page पर four block बनाएंगे और वहाँ पर two input, two output device को बनाएंगे neat and clean करना है, आप colors use कर सकते हैं, black pen, blue pen, जैसा भी आप चाहें drawing करने के लिए वैसा use कर सकते हैं, कोई foundation नहीं है pencil use कर सकते हैं, बट draw आप pen से नहीं बनाएंगे, after pencil करने के बाद आप coloring कर सकते हैं pencil यूज करने के बाद आप color करने के लिए उस cheese का use कर सकते हैं तो आपको पूरे chapter में ने अच्छे से समझा दिया है आपको क्या करना है पूरा chapter करने के बाद आपको activity बनाना है और activity complete करने के बाद आप मुझे अपने copy का जब chapter complete हो जाए तो पहले chapter 1 का अगर जिन्होंने pick नहीं बेजा है तो pick बेज दी एक pdf बना कर और फिर chapter 2 का जब writing का पूरा complete हो जाए तो उसकी एक pdf बना कर मुझे whatsapp कर दीजे ताकि मैं देख लू किन-किन बच्चों ने chapter 1 और chapter 2 complete कर लिया है अच्छा एक बात और ध्यान से सुनेंगे आपका chapter 2 का test होगा after 20 के date के बाद फिर से आपका chapter 2 का test number 2 आने वाला है और जिन बच्चों ने अभी भी test 1 नहीं दिया है वो test 1 दे दें chapter 2 का test 2 आने वाला है writing work complete करने के बाद जल्दी से जल्दी computer का chapter 2 तयार करेंगे क्योंकि test 2 में वही आने वाला है सभी बच्चों को बहुत अच्छे से writing work complete करने के बाद जल्दी से जल्दी as soon as आपको learning start करनी है क्योंकि learning के लिए तो आपको बहुत अच्छे से बैट कर लिखना है फिर लिखने के बाद ही आप अपनी learning complete कर पाएंगे इसलिए आप सभी बच्चे अपनी learning start कर दें जल्दी से जल्दी writing work खतम करके learning start कर दें ठीक है next video में मैं आपको test के बारे मैं समझाऊंगी revision कराऊंगी उसके पहले आप लोगों को test के लिए सारा return work complete करना है और learning कर लीजे हना अगर मुझे अपने को turn मिला तो मैं आपको revision करा दूँगी otherwise मैं इसी वीडियो में आपको बता रही हूँ chapter test 2 में आपका chapter 2 आएगा जिसमें question answer भी रहेंगे choose the correct भी रहेंगे, friend the blank भी रहेंगे, draw भी रहेंगे जिसे मैंने पहले किया तो match column भी रहेंगे अगर हमारी turn आई तो मैं आपको revision कराऊंगी otherwise मैंने आपको इसी वीडियो में अच्छे से बता दिया है कि आपको test 2 में क्या क्या आने वाला है okay all the best और अच्छे से काम करना आज की लिए यहीं खतम करने हूँ मैं okay good day